Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Mawa gujiya की रेसिपी, जिसे कि अक्सर होली पर भी बनाया जाता है और ख़ासकर आजकल विंटर्स में ऐसी फ्राइड चीज़ें खाई भी जाती हैं और इजीली डाइजेस्ट भी हो जाती हैं। तो आइए बनाना शुरू करते हैं Mawa gujiya यानी कि खोया से बनने वाली गुजिया। इनको बनाने के लिए मैंने लिया है एक बाउल गेहूं का आटा और एक बाउल मैदा। आप दोनों बाउल गेहूं का आटा भी ले सकते हो या दोनों बाउल आप मैदा भी ले सकते हो। अब गेहूं के आटे को और मैदे को हल्का सा मिक्स कर लें। अब हमने इसमें डाल देना है तीन छोटे चम्मच पिघला हुआ घी। इसमें घी ही डालें क्योंकि घी से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है और गुजिया बहुत क्रिस्पी सी बनती है। घी और आटे को हमने हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेना है। आपने नाप के लिए कोई भी एक बाउल सेट कर लेना है और उसी बाउल से पूरी रेसिपी में नाप रखना है। अब एक बाउल हमने गुनगुना दूध ले लेना है और उसमें तीन छोटे चम्मच हमने चीनी के ऐड कर देने हैं और चीनी और दूध को अच्छे से मिक्स कर लेना है। दूध में चीनी अच्छे से घुल जाने के बाद हमने थोड़ा-थोड़ा दूध आटे में डालते जाना है और आटे को गूंथते जाना है। आटे को हमने बहुत ज़्यादा ढीला नहीं गूंथना है। जैसा हम नॉर्मली पूरी बनाने के लिए आटा बनाते हैं बस वैसे ही आटा हमें इन गुजिया बनाने के लिए चाहिए। आटे को दूध से गूंथना एक सीक्रेट टिप है। दूध से गुजिया क्रिस्पी और खस्ता बनती है। आटे को हमने पूरी वाले आटे की तरह गूंथ लिया है। अब हमने इस आटे को 10-15 मिनट के लिए ढककर रख देना है। अब स्टफिंग के लिए मैंने पौना बाउल कद्दूकस की हुई गरी ले ली है और डेढ़ बाउल मैंने ताज़ा खोया ले लिया है। थोड़ी सी मैंने किशमिश ले ली है। आप अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हो। अब कढ़ाई में एक छोटा चम्मच देसी घी डाल दें और उसमें गरी को हमने एक मिनट के लिए रोस्ट कर लेना है। गरी को रोस्ट करने के बाद हमने इसमें मावा को भी रोस्ट कर लेना है और गैस की आंच को हमने बिल्कुल लो पर रखना है क्योंकि मावा बड़ी जल्दी नीचे लग जाता है। अगर आप इसके लिए फ्रिज में रखा हुआ खोया यूज़ करेंगे तो आपने क्या करना है कि उसे एक घंटा पहले ही बाहर निकाल देना है और फिर उसे हाथ से थोड़ा सा मैश करने के बाद फिर उसे रोस्ट करना है। फ्लेवर के लिए इसमें एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाल दें। मैंने इसमें सूजी का यूज़ नहीं किया है क्योंकि मुझे इसमें खोए का ही फ्लेवर रखना है। खोए को मैंने तीन मिनट अच्छे से रोस्ट कर लिया है। मावा को रोस्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बाद ही इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। पौना बाउल हमने इसमें पिसी हुई चीनी ऐड कर देनी है। चीनी को हमने थोड़ा सा अभी ऐड करना है, उसके बाद हमने इसको टेस्ट कर लेना है। अगर आपको ज़्यादा चीनी पसंद है तो आप उसमें पौना बाउल डाल दें या कम पसंद है तो इसे कम भी आप ऐड कर सकते हो। गुजिया के लिए बहुत ही टेस्टी स्टफिंग बनकर तैयार है। यही हमारी मावा की पंजीरी बनकर भी तैयार है।
आप इस पंजीरी को 15-20 दिन तक किसी भी एयरटाइट डिब्बे में डालकर यूज़ कर सकते हो। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। चकले और बेलन को हमने ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लेना है और आटे की छोटी छोटी लोई बनाकर हमने इसको बेलना है। जैसे हम पूरी बेलते हैं बस वैसे ही हमने इसे बेलना है, लेकिन पूरी से हमने इसे पतला रखना है। इस तरह से गोल सी शेप दे के हमने इसे पतला सा बेल लेना है। हमने इन गुजिया को बिना सांचे से बनाना है, तो इसलिए इनकी शेप जो है वो बिल्कुल गोलाई में रखें, तभी बाद में गुजिया की अच्छी शेप आती है। अब इस तरह से अपनी चॉइस के अनुसार कम या ज़्यादा स्टफिंग डाल दें। वैसे इसमें दो चम्मच डालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि थोड़ी ज़्यादा स्टफिंग की हुई गुजिया बहुत अच्छी लगती है। अब एक पानी की कटोरी लें और कॉर्नर्स में उंगली से हल्का हल्का सा पानी लगा दें ताकि आटा आपस में चिपक जाए। अब बिल्कुल फ्री हाथ से आपने इस तरह से चपाती को उठाना है और उसे फोल्ड कर देना है। अब जिस पॉइंट पे हमने चपाती को जोड़ा है वहाँ हमने दो तीन बार उंगली से अच्छे से इसे दबा देना है। गुजिया के ये कॉर्नर्स दबाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बाद में क्या होता है कि जब हम इसे फ्राई करते हैं तो गुजिया अच्छे से फूल जाती है और अगर हमने इसे अच्छे से प्रेस नहीं किया होगा तो इस पॉइंट से गुजिया खुल जाएगी और स्टफिंग बाहर निकल जाएगी। अब इसे अच्छा सा डिज़ाइन देने के लिए हमने क्या करना है कि दो उंगली के बीच में जितना आटा आता है उसे थोड़ा सा बाहर की तरफ खींचना है और उसे फोल्ड करते जाना है और ऐसी शेप में तैयार कर लेना है। इस तरह से बिना सांचे से भी बहुत अच्छी गुजिया बनकर तैयार हो जाती है। हमने पहले इस तरह की सारी पूरियाँ बेल लेनी है और फिर बाद में एक एक पूरी को उठाते जाना है और उनकी स्टफिंग करते जाना है। बेली हुई पूरियों के ऊपर कोई कपड़ा सा डाल दें ताकि पूरियाँ सॉफ्ट रहें। अब मैं बिना सांचे का दूसरा डिज़ाइन आपको बताती हूँ जो कि बहुत ही आसान है। इसे हर कोई बड़ी आसानी से बना सकता है। स्टफिंग हमने कर दी है। अब हमने बिल्कुल ज़रूरी चीज़ क्या करनी है कि पानी इसे ज़रूर लगाना है, तभी हमारी ये चपाती आपस में चिपकेगी। पानी लगा देने के बाद इनके कॉर्नर्स को हमने इस तरह से चिपका देना है और इसे अच्छे से दबा देना है। अब बस दो तीन बार इसे ज़रूर दबा दें, जैसे हमने पहले बनाया था बस वैसे ही हमने इस गुजिया को भी बनाना है। इसे अच्छे से दबा लेने के बाद हमने क्या करना है कि कोई एक फोक ले लेना है और फोक से हमने गुजिया के इस तरह से कॉर्नर्स को प्रेस करना है। फोक से गुजिया का बहुत अच्छा डिज़ाइन बन जाता है और साथ में जो कॉर्नर्स हैं वो अच्छे से प्रेस भी हो जाते हैं। गुजिया के लास्ट के बिल्कुल कॉर्नर्स आपने अच्छे से प्रेस कर देने हैं। बिना मोल्ड से भी हम बहुत अच्छा गुजिया का डिज़ाइन बनाकर तैयार कर सकते हैं। बड़ी आसानी से ये डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाता है। अगर आप पहली बार गुजिया बना रहे हैं तो आप फोक से ही डिज़ाइन देकर गुजिया बनाएं, बेहद ही आसान डिज़ाइन बनकर तैयार होता है। बस इसी तरह से हमने सारी गुजिया को बना लेना है। एक बार मैं आपको हाथ से फोल्ड किया हुआ डिज़ाइन फिर से बता देती हूँ। इस तरह से स्टफिंग कर लें, फिर पानी लगा दें और फिर कॉर्नर्स को आपस में चिपका लें और उन्हें अच्छे से दबा लें। लास्ट में गुजिया के दोनों कॉर्नर्स को ज़रूर दबा लें।
अब कॉर्नर से दोनों उंगलियों के बीच में आटा पकड़ना शुरू कर दें और थोड़ा सा दबा के थोड़ा सा बाहर को करें, फिर अंदर को फोल्ड मार दें और फिर से बाहर को करें और अंदर को फोल्ड कर दें। हाथ से हल्का सा प्रेस करके इसे पतला सा कर दें और अंदर को फोल्ड करके चिपका दें और इसे दबाकर चिपकाते जाएं। बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाता है। इन दोनों डिज़ाइंस में से जो भी आपको कंफर्टेबल और इजी लगे आप उसे बना लें। इस तरह से मैंने दोनों डिज़ाइन में गुजिया बनाकर तैयार कर ली हैं। अब कढ़ाई में मैंने रिफाइंड ऑयल डालकर गर्म होने को रख दिया है। ऑयल को हमने बहुत ज़्यादा गर्म नहीं रखना है, हमने इसे मीडियम हॉट ही रखना है। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखें। जब तक गुजिया तैर कर खुद ब खुद ऊपर नहीं आ जाती तब तक हमने इसे पलटना नहीं है। कुछ ही देर में गुजिया का साइज़ फूलकर बड़ा भी हो गया है और गुजिया तेल के ऊपर खुद ब खुद आ गई है। अब हमने इसे पलट देना है। अब दूसरी साइड से भी गुजिया को हमने गोल्डन ब्राउन होने देना है। गुजिया का बहुत ही प्यारा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। अब हमने इसे निकाल देना है। सेम इसी प्रोसेस से हमने बाकी की गुजिया भी गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेनी है। अगर हमने गुजिया को अच्छे से प्रेस किया होगा तो गुजिया बिल्कुल भी नहीं फटती, चाहे गुजिया आटे की हो या फिर मैदे की हो। हमने सारी गुजिया फ्राई कर ली हैं। बहुत ही क्रिस्पी गुजिया बनकर तैयार हुई है। अब एक गुजिया मैं आपको तोड़कर दिखा रही हूँ। आप इन Mawa gujiya को 10-15 दिन तक बिना फ्रिज के यूज़ कर सकते हो, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट ज़रूर करें। Thanks for watching.